हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ कद्दू की सब्जी, भंडारे में बनने वाली खट्टी मीठी और चटपटी सब्जी। आप इसे छोटी मोटी पार्टी पे आसानी से बना सकते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे आप पूरी सब्जी पराठा किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले आधा किलो के करीब कद्दू लेंगे और इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने कच्चे वाला कद्दू लिया है, हरे वाला। अगर आपको पका हुआ कद्दू मिले तो उसके बीज निकाल दें। यहाँ पर मैं इसका सिर्फ अंदर से थोड़ा थोड़ा ये गुद्दा है जो वो निकालूंगी और इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लूँगी। यहाँ पर इसका छिलका बहुत ही सॉफ्ट है, इसलिए इसको मैं उतारूंगी नहीं। अगर आपको छिलका इसका ज़्यादा हार्ड लगे तो हल्का हल्का उतार दें और इसको इसी तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लें। यहाँ पर कद्दू को मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। देखिए इसी तरह से छोटे छोटे पीसेस में और पतले पतले पीसेस ही कट करने हैं आपको। और यहाँ पर आगे मैं एक छोटी कच्ची आम भी ली है, इसका छिलका उतार लूँगी मैं इस तरह छीलर से और इसको हम बाद में कद्दूकस करेंगे। और यहाँ पर चार हरी मिर्च के करीब मैंने ली है, इसको बारीक बारीक कट करके रख लेंगे। और ये हरा धनिया है, इसको भी इसी तरह से बारीक बारीक कट करके लेना है। तो यहाँ पर इसके बाद में जो आमी है इसको मैं कद्दूकस से कस कर लूँगी और इसको, या आप चाहे तो इसे बारीक बारीक कट करके ले लें। यहाँ पर हमने जो सब्जियाँ कट कर ली है उनको हम एक साइड रख देंगे और आगे हम जो मसाले इसके अंदर डालेंगे उनकी तैयारी करते हैं। यहाँ पर एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर लेंगे और आधा चम्मच के करीब यहाँ पर हम काला नमक लेंगे। यहाँ पर हम थोड़ा सा गरम मसाला लेंगे और थोड़ा सा ही हम यहाँ पर चाट मसाला लेंगे और इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल लिया है। जैसे ही हमारा तेल गर्म होगा गैस को हम मीडियम फ्लेम पर कर देंगे और एक चम्मच जो है मेथी दाना लेंगे और एक चम्मच के करीब यहाँ पर जीरा लेना है और थोड़ा सा हींग का। जैसे ही इनका कलर थोड़ा सा चेंज होगा इसमें हम जो हमने कटी हुई हरी मिर्च थी आधा डाल देंगे और आधा हरी मिर्च हम बाद के लिए रख लेंगे। और इसमें हम जो हमने कद्दू कट करके रखा है वो भी इसमें ऐड करेंगे और इसे थोड़ी देर इसी तरह से चलाते हुए पकाएंगे एक मिनट के लिए।
अब हमें इसमें हरा धनिया जो हमने कट करके रखा था वो भी इसमें डाल देंगे। यहाँ पर हरे धनिया की खुशबू अलग ही आती है इसमें ऐसे डालने से। और इसमें मैं एक चम्मच के करीब यहाँ पर नमक डालूँगी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लिए हमें ध्यान रखना यहाँ पर, क्योंकि हमने आधा चम्मच के करीब यहाँ काला नमक लिया था मसालों में और चाट मसाला लिया है जो उसमें भी नमक होता है, इसलिए आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें। और इसे हम दो तीन मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। जैसे ही दो मिनट होंगे हम हमारी सब्ज़ी को चेक करते हैं और इसमें हमने जो कच्ची आम में जो कद्दूकस करके रखी थी वो इसमें ऐड कर देंगे और जो मसाले हमने मिक्स करके रखे थे वो भी इसमें डाल देंगे और इन सबको हम अच्छे से मिक्स करते हैं और इसे हम दोबारा से 10 मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे। और यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम जो है मीडियम रखनी है। जब तक हमारी सब्ज़ी पक रही है मैं आगे की तैयारी कर लेती हूँ। यहाँ पर मैंने दो छोटे छोटे पीसेस जो हैं गुड़ के लिए हैं, इन्हें मैं अच्छे से क्रश कर लूँगी और क्रश करने के बाद इसे साइड में रख दूँगी। अब हमारी सब्ज़ी चेक करते हैं, दस मिनट हो गए हैं कि ये अच्छे से पकी है या नहीं। ये नाइन्टी परसेंट तक पक चुकी है। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी जो मसाले हैं, ताकि इनका फ्लेवर खुल कर आए और ये अच्छे से सब्ज़ी के साथ मिक्स हो जाए। और थोड़ी सी मैं यहाँ पर कसूरी मेथी है उसको भी क्रश करके डाल दूँगी और इसी के साथ हम गुड़ भी ऐड करेंगे ताकि जो गुड़ की मिठास है इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। और यहाँ पर जो हमने हरी मिर्च कट करके ली थी वो भी इनके साथ ऐड कर देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम सब्ज़ी को दो तीन मिनट के लिए फिर से दोबारा से ढक करके पकाएंगे ताकि ये अच्छे से सारी चीज़ें इसमें मिक्स हो जाएं। जैसे ही दो तीन मिनट होते हैं, देखिए कितना अच्छा से पककर हमारी सब्ज़ी बन गई और जो सब्ज़ी से तेल अलग हो गया है, इसका मतलब हमारी सब्ज़ी अच्छे से पक चुकी है। और देखिए कितनी अच्छी है। अगर आपको थोड़ी सी और ज़्यादा पकानी है तो इसमें पानी ऐड कर दिए या तरी वाली रख सकते हैं। ये सब्ज़ी सूखी सूखी ज़्यादा अच्छी लगती है। और इसमें हमने हरी मिर्च जो ऐड की थी वो ज़्यादा अच्छा टेस्ट देगी बाद में, इसलिए ऐड की थी। अगर आप चाहे तो इसमें और भी मिर्ची ऐड कर सकते हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। Thank you, bye.